गाइस नमस्कार। ये है Leetcode 75 का सवाल नंबर ना नाइन। आप मेरे साथ कर रहे हैं 90 डेज ऐसी प्रेप। ओवरऑल सवाल है Leetcode 443 String compression. आसान सवाल होता है पर Leetcode ने थोड़ा सा कम्प्लेक्स बना रखा है। मैं बताता हूँ सवाल क्या है। तो जैसे आपको ये स्ट्रिंग दे रखी है कैरेक्टर एरे के रूप में double A double B triple C, तो आपको क्या रिटर्न करना है बताता हूँ। ठीक है, आपको ना एक कैरेक्टर एरे दे रखा है, उसमें डाला है double A double B triple C. तो आपको बेसिकली इसको आपको बना देना है A two B two C three, A two B two C three, और ना इसी कैरेक्टर एरे को मॉडिफाई करके देना है। इसी के अंदर आपको ए फिर टू फिर बी फिर टू सी और थ्री लिख देना है। ठीक है, मतलब यहाँ पर शुरुआत में आपने ए डाल दिया, फिर आपने टू डाल दिया, फिर आपने बी डाल दिया, फिर आपने टू डाल दिया, फिर आपने सी डाल दिया, फिर आपने थ्री डाल दिया, और उसके बाद जो उसको छेड़ा नहीं, उसी कैरेक्टर एरे को मॉडिफाई करके देना है। मतलब एक नया। तो बेसिकली दोबारा सवाल समझाता हूँ। देखो, अगर आपको स्ट्रिंग दी होती, लेटर से आपको स्ट्रिंग दिया होता ए ए ए, फिर आपको दिया होता बी बी बी, फिर एक सी, फिर लेटर से तीन डी दिए होते और दो ई दिए होते, तो आपको पता है क्या बन जाता है ये A three B three C one, one नहीं लिखना होता, वन नहीं लिखना होता, डी थ्री ई टू। आपको ये कैरेक्टर एरे में मिला होता तो आपको क्या करना होता, ए, फिर यहाँ पर थ्री, यहाँ पर बी, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर सी, यहाँ पर डी, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर ई, यहाँ पर टू, और बाकी वाले को छेड़ना नहीं था, एज इट इज को रिटर्न कर दो उसी कैरेक्टर एरे के अंदर चेंज करके। एल्गोरिथम साधारण होता है, मैं बताता हूँ एल्गोरिथम क्या होता है। तो जैसे ये ट्रिपल ए है, डबल बी है, सी है, ट्रिपल डी है, डबल ई है, बहुत आसान एल्गोरिथम होता है। तो आप कैरेक्टर यहाँ पर आपका एक कैरेक्टर आपने रीड कर रखा होता है, पहला कैरेक्टर आपका ए है, आप यहाँ से लूप चलाते हैं, पहला कैरेक्टर आपका ए है और काउंट वन होता है इनिशियली, काउंट वन रखते हैं। अब अगर ये पिछले वाले के साथ सेम है ना, तो काउंट को टू कर दो और कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस काउंट को टू कर दो। दोबारा से अपनी बात बोलता हूँ, देखो क्या करना होता है। देखो ये है आपका जिसको प्रोसेस करना है, आपने इनिशियली पहले कैरेक्टर को रीड करके आंसर में ऑलरेडी डाल दिया है, आप यहाँ से प्रोसेस करोगे, काउंट आपका वन है। ठीक है, अब ये पिछले वाले के साथ सेम है, काउंट को टू कर दो, ये पिछले वाले के साथ सेम है, काउंट को थ्री कर दो, ये पिछले वाले के साथ सेम नहीं है, इस समय पर थ्री को आंसर में डालो, बी को आंसर में डालो और काउंट को वन कर दो। फिर देखना एक बार, मैं शुरुआत से भी आपको दोबारा बताता हूँ और फिर आगे तो बताऊंगा ही। देखो, तो आप पहला कैरेक्टर आंसर में डाल के ही स्टार्ट करते हैं। ये आंसर में हमने पहला कैरेक्टर डाल दिया, यहाँ से काउंटिंग चलती है, काउंट वन होता है इनिशियली। ये पिछले वाले के साथ सेम है, काउंट को टू कर दो, ये सेम है, काउंट को थ्री कर दो, ये सेम नहीं है तो थ्री अपेंड करो, बी अपेंड करो और काउंट को वन कर दो। सेम है, काउंट को टू कर दो, सेम नहीं है तो टू सी डालो, काउंट को वन कर दो, सेम नहीं है तो ध्यान से देखना, वैसे तो होता अगर ये नंबर कुछ होता तो मैं यहाँ पर वन डी डाल देता, पर वन कभी डालना नहीं होता, तो वन को नहीं डालना, सिंपल डी डाल दो, बस डी डाल दो और काउंट को वन कर दो। सेम है तो टू कर दिया, सेम है तो थ्री कर दिया, सेम नहीं है तो थ्री ई डाला और काउंट को वन कर दिया, सेम है तो काउंट को टू कर दिया, खत्म हो गया तो बचा हुआ टू डाल दिया, अगर लास्ट में वन रहता तो उसको नहीं डालते। तो इतना सा होता है लॉजिक। लाइए मैं आपके साथ इसको कोड कर डालूं, तो मैं यहाँ से आगे कोड करता हूँ। हाँ ये देखिएगा, तो स्ट्रिंग बिल्डर में जीरो कैरेक्टर को डाल रखा है, काउंट वन है, आई वन है, तो while I is less than chars dot length, array है तो लेंथ के सामने ब्रैकेट नहीं लगेगा, आई बढ़ता रहेगा। अब बड़ा सिंपल सा चेक है कि क्या पिछले कैरेक्टर के साथ हम इक्वल हैं। If chars of I, chars of I is double equal to chars of I minus one, तो केवल काउंट बढ़ेगा। अगर आप इक्वल नहीं हैं तो काउंट अपेंड होगा, string builder dot append count, ये अपेंड होगा और काउंट आपका वन हो जाएगा। अच्छा अपेंड तो कैरेक्टर भी तो होता है, S B dot append chars of I को भी आप अपेंड कर लोगे, ठीक है। ऐसे चलता रहेगा। लास्ट में लास्ट वाला बिल्कुल जब सारे कैरेक्टर लूप खत्म हो जाते हैं तो लास्ट में काउंट की वैल्यू पड़ी होती है, उसको भी अपेंड करना होता है, ठीक है। बस काउंट को जब भी अपेंड करना ना, आपको देखना है काउंट को अपेंड करने से पहले काउंट ग्रेटर देन वन होना चाहिए तभी अपेंड करना है, चाहे बीच में करना है चाहे लास्ट में करना है। काउंट ग्रेटर देन वन है तभी अपेंड करना, वरना काउंट को अपेंड नहीं करना होता। काउंट को जब भी अपेंड करोगे, ये छोटा सा रूल आपको याद रखना है। अब पता है क्या करना है आपको, ओरिजिनल एरे में ही रिटर्न कर रिटर्न करना है आपको जो आपकी स्ट्रिंग बिल्डर की लेंथ है, लेकिन आपको ओरिजिनल एरे में ही परिवर्तन करना है। तो ओरिजिनल एरे में परिवर्तन करना मुश्किल नहीं है। For int j equal to zero, j less than string builder dot length, j plus plus chars of j में string builder dot char at j डाल दो, खत्म हुई बात। तो इतना सा है ये सवाल, not too hard not too आता है तो आसान सवाल है, ठीक है। यार अभी भी मैंने ना एक सवाल छोड़ रखा है, वो है इंक्रीजिंग ट्रिपलेट सब सीक्वेंस। सवाल आसान है पर मुझे मतलब सबमिट भी हो गया है, पर मुझे ना उस सवाल की अभी डिस्क्रिप्शन पर पूरा विश्वास नहीं है, तो मैं उसको भी नहीं कर रहा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो एंजॉय करते रहिए। ये एक आपसे गुजारी रहे, गुजार, गुजारिश रहेगी, डिस्क्रिप्शन में मैं जर्नल डालता हूँ, तो मेरे साथ अपनी जर्नी को जर्नल ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगले सवाल में।